Hello everyone, welcome back to NPC the channel where you can learn all the concepts of physics. My name is Trupti and uh, yes, आज हम आपके लिए कुछ स्पेशल लेकर आए हैं। यस बच्चा party class 11th chapter first physical world start करने जा रहे हैं आज से एंड साथ ही साथ हमारा क्लास ट्वेल्थ भी पैरेलल में चलता रहेगा। क्लास ट्वेल्थ के करंट इलेक्ट्रिसिटी के रिमेनिंग videos मैं जल्द ही अपलोड कर दूंगी एंड then हम स्टार्ट करेंगे रे ऑप्टिक्स। क्लियर है? एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, इस चैप्टर के means physical world chapter upload होने के बाद में मैं टेलीग्राम लिंक पर मेरा जो चैनल है एनपीसी फिजिक्स, वहाँ पर इसके नोट्स भी प्रोवाइड कर दूंगी। So you can be able to reach this notes. Clear? Now start करते हैं chapter first physical world. Physical world mostly tuition classes या जो भी इंस्टीट्यूट हैं वो स्किप कर देते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें से आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं आता है। But this is very important chapter because इस चैप्टर में आपको ये जानना मिलेगा कि आप इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ आपके जो दो साल हैं आगे के, उसमें आपको क्या पढ़ना है, क्या सीखना है। ओके, सो इस पर्पज़ से ये काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है। भले ही ये एग्ज़ाम में ना आए बट आपको जानना ज़रूरी है एक्चुअल जो सब्जेक्ट आप पढ़ने जा रहे हैं दो सालों में वो होता क्या है और कौन कौन से टॉपिक आपको यहाँ पढ़ने हैं। ठीक है, इलेवेंथ एंड क्लास ट्वेल्थ में। सो स्टार्ट करते हैं physical world. Physical world में सबसे पहले आपके पास क्वेश्चन अराइज होता है कि हम जो सब्जेक्ट चूज कर रहे हैं फिजिक्स, वो होता क्या है, What is physics. ठीक है, इसके answers and different different questions जो अराइज होंगे वो सभी आपको इस वीडियो लेक्चर में मैं बताऊंगी। ठीक है, सो फिजिक्स क्या है? Actually physics is the nature. ठीक है, फिजिक्स क्या है? नेचर है, या फिर बोल सकते हैं हम नेचर में जो भी फिनोमिनन हो रहे हैं, जैसे कि दिन और रात का होना, सर्दी गर्मी का होना, means seasonal change, tides in sea, ठीक है, मीन्स समुद्र में लहरों का उठना, फिर रेनबो, वॉल्केनोज एंड और भी सारी चीज़ें हैं। ओके, अगर आप अपने डेली लाइफ एग्जाम्पल से रिलेट करें तो अभी आप मेरी आवाज़ को सुन पा रहे हैं, ठीक है, मेरी वॉइस आप तक पहुंच रही है, या फिर मेरे जो videos है आप जिस इंस्ट्रूमेंट से देख पा रहे हैं, that is mobile. Mobile आज की जनरेशन के लिए क्या हो गया है, oxygen. Mobile is very important because आप मोबाइल के बिना रह नहीं सकते। तो ये जो मोबाइल हैं इनका इन्वेंशन ये कहाँ से आए हैं? यस, ये फिजिक्स की देन है। ठीक है, सुबह उठने से लेकर आप रात को सोने तक जिन जिन चीज़ों का यूज़ करते हैं उसमें से ऑलमोस्ट सारी चीज़ें रिलेट करती है फिजिक्स से। फिजिक्स का कोई लॉ या प्रिंसिपल वहाँ लगा ही होगा। ओके, सो फिजिक्स क्या है ये आपको समझ में आया। फिजिक्स क्या है? एक्चुअली नेचुरल फिनोमिना, ठीक है, या फिर ग्रीक वर्ड में नेचर को ही फिजिक्स कहा जाता है, ठीक है। नेचर के जो भी आप फिनोमिना स्टडी कर रहे हैं दैट इज कॉल्ड फिजिक्स, ठीक है। अगर डेफिनेशन की बात करें so it is the laws and principle that govern the universe. Means physics laws and principles का कॉम्बिनेशन है जो कि यूनिवर्स को चलाता है, ठीक है, यूनिवर्स पे शासन करता है। सारे प्रिंसिपल, सारे लॉज यूनिवर्स में जो भी अगर हो रहे हैं that is called physics. Okay, physics के ये डेली लाइफ के एग्जाम्पल्स हैं जो मैंने अभी आपको बताए, और सभी फिनोमिना जो हैं वो आप फिजिक्स की हेल्प से अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक। ओके, सो हम कह सकते हैं we can say physics is the study of basic laws of nature. Clear है? एंड एक्चुअली फिजिक्स जो है वो साइंस की ब्रांच है। साइंस की क्या है? ब्रांच है। मीन्स साइंस का मतलब होता है टू नो, मीन्स जानना, किसी भी टॉपिक का एक सिस्टमेटिक अंडरस्टैंड करना, सिस्टमेटिक स्टडी करना, दैट इज कॉल्ड साइंस, ठीक है। साइंस की डेफिनेशन भी यहाँ लिखी हुई है, science is the systematic attempt to understand natural phenomenon, ठीक है। नेचुरल फिनोमिनन को अंडरस्टैंड करने के लिए हम जो सिस्टमेटिक अंडरस्टैंडिंग करते हैं या सिस्टमेटिक अटेम्प्ट करते हैं दैट इज कॉल्ड साइंस, ठीक है। साइंस की ब्रांच है फिजिक्स, ठीक है। एक्चुअली क्या हुआ है कि इससे इस तरह से आप एग्जाम्पल के तौर पे समझिए कि आपका एक हाउस है, आपका होम है जो कि साइंस है। अब आपके हाउस में डिफरेंट डिफरेंट एरियाज हैं, जैसे कि डाइनिंग एरिया है, किचन है, बेडरूम है, ठीक है। तो ये हमने एक पर्पस के अकॉर्डिंग डिवाइड कर लिए रूम्स को, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप और डिफरेंट डिफरेंट एंड सभी रूम्स के टास्क क्या है, डिफरेंट डिफरेंट। किचन में आप खाना बनाते हैं, डाइनिंग रूम में आपका बैठना होता है, ठीक है, बेडरूम में आप सोते हो। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टास्क जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट रूम के होते हैं, क्लियर है। तो साइंस में भी क्या किया है कि डिवाइड कर दिया है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में, जैसे फिजिक्स है, बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है। तो फिजिक्स जो आपका सब्जेक्ट है उसमें हम नेचुरल फिनोमेना की स्टडी करते हैं। केमिस्ट्री में आप केमिस्ट्री के जो पार्ट्स हैं उनकी स्टडी करते हैं, मैथ मैथमेटिक्स में मैथ्स की स्टडी करते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में साइंस को डिवाइड कर दिया। हमें पढ़ना है फिजिक्स, ठीक है। हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या है, फिजिक्स। तो physics is the branch of science. हम ये भी कह सकते हैं फिजिक्स साइंस की ब्रांच है जो कि डील करती है नेचुरल फिनोमेना से। क्लियर। अब होता क्या है कि फिजिक्स में अगर कोई लॉ इंट्रोड्यूस हुआ है तो उसके पीछे काफ़ी मेहनत होती है, ठीक है। एक सिस्टमेटिक अप्रोच या सिस्टमेटिक स्टेप्स होते हैं जो कि साइंटिस्ट को फॉलो करने होते हैं और फाइनली वो जाकर एक लॉज या फिर एक प्रिंसिपल में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स हम देखते हैं जो कि किसी लॉ को या किसी प्रिंसिपल को गवर्न करता है, ठीक है। So let's have a look. Yes, इसे कहते हैं scientific method. Okay, scientific method में डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स होते हैं। फर्स्ट है systematic observations, controlled experiments, quantitative and qualitative reasoning, mathematical modelling, prediction, verification and falsification. अब ये स्टेप्स फॉलो करके आप फाइनल किसी भी लॉस और प्रिंसिपल को डिराइव कर सकते हैं। देखिए, जैसे एग्जाम्पल लेते हैं उससे ही समझ में आएंगी ये सारी स्टेप्स। हम एग्जाम्पल लेते हैं एप्पल का, ठीक है। न्यूटन ने क्या किया था, वो बैठे थे और उन्होंने ऑब्जर्व किया कि पेड़ से एप्पल नीचे ही गिर रहा है, ऊपर नहीं जा रहा है, ठीक है। उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया कि एप्पल नीचे ही गिर रहा है, तो ये उनका ऑब्जर्वेशन था। अब इस ऑब्जर्वेशन को बेसिस पर रखकर उन्होंने काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट किए, ठीक है। लैब में एक्सपेरिमेंट किए, आउटसाइड कहीं पर भी, कि अगर कोई बॉडी को आप रिलीज करते हो तो वो नीचे ही आती है, अर्थ पर ही आती है, तो इसका कुछ ना कुछ कोई ना कोई रीज़न होगा, ठीक है। तो उन्होंने काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट किए और उन एक्सपेरिमेंट से उन्होंने काफ़ी सारा डाटा कलेक्ट किया, ठीक है। Quantitative and qualitative reasoning means काफ़ी सारा जो डाटा है वो कलेक्ट किया। जैसे कि अगर आप पेड़ से एप्पल नीचे गिर रहा है तो उसकी स्पीड क्या होगी, डिस्टेंस क्या होगी, टाइमिंग क्या होगी, तो वो सारा डाटा कलेक्ट किया और उस डाटा की हेल्प से उन्होंने मैथमेटिकल एक्सप्रेशन दिया, ठीक है। मीन्स आप ग्रेविटेशनल लॉ पढ़ते हैं, ओके, ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ते हैं, एफ इज इक्वल्स टू क्या, G M one M two upon R square, ठीक है। ये क्या है आपका force, gravitational force is equals to G M one M two R square. तो ये जो फॉर्मूला है, ये जो लॉ है ग्रेविटेशनल इसे बनाने के लिए काफ़ी सारी मेहनत करना पड़ी है साइंटिस्ट को, ठीक है। न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो है उसे बनाने के लिए एक दिन में या दो दिन में नहीं बना, बन जाते, साइंटिस्ट काफ़ी मेहनत करते हैं किसी भी फॉर्मूले को जनरेट करने के लिए। तो मैथमेटिकल मॉडलिंग हुआ और मैथमेटिकल एक एक्सप्रेशन उन्होंने दिया, ठीक है। अब इस एक्सप्रेशन के प्रिडिक्शंस लिए, काफ़ी सारे प्रिडिक्शंस लिए, मीन्स मीन्स इस फॉर्मूले में वैल्यूज पुट आउट करके डिफरेंट डिफरेंट फिनोमिना ऑकर होते हैं या नहीं, तो प्रिडिक्शन लिए, ठीक है। और ये जो ग्रेविटेशनल लॉ है ये यूनिवर्सल लॉ है, यूनिवर्स में आप कहीं पर भी जाए ये अप्लाई होगा, ठीक है। एंड फाइनली वेरिफिकेशन के बाद ही वो फॉर्मूला या लॉज अप्लाई होता है, अप्रूवल होता है। ओके, सो नेचर के किसी भी फिनोमिनन को इन सभी स्टेप्स से गुजरना ही होता है, तभी फॉर्मूला वैलिड होगा, तभी प्रिंसिपल वैलिड होगा। Okay, so this is your scientific method. Now two important principles in physics. Okay, two important principles हैं जो कि फिजिक्स में होते ही हैं, unification and reduction. Okay, unification and reduction क्या होता है डिटेल में समझते हैं। फर्स्ट यूनिफिकेशन। ओके, यूनिफिकेशन का सिंपल सा मीनिंग है कि आप बहुत सारी चीज़ों को एक सिंगल लॉ से डिफाइन करते हैं, सिंगल लॉ से परिभाषित करते हैं, ठीक है। तो यूनिफिकेशन की डेफिनेशन है अटेम्प्ट टू एक्सप्लेन डाइवर्स और various physical phenomena in terms of few concepts and law. Okay, for example, example से ये चीज़ें सारी जल्दी से क्लियर होगी। ओके, देखिए न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, हम एग्जाम्पल लेते हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। अब ये फॉर्मूला क्या है? यूनिवर्सल फॉर्मूला है। यूनिवर्स में आप कहीं भी चल, चले जाएं ये फॉर्मूला वैलिड है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले के थ्रू हम डिफरेंट डिफरेंट फिनोमिना को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सभी फॉर्मूले इस न्यूटन्स लॉ को फॉलो करते हैं। जैसे fall of an apple to the ground. Okay, Newton ने देखा कि एप्पल जो है वो ग्राउंड पर गिरा, तो किसके कारण? ड्यू टू ग्रेविटी के कारण, ठीक है। यहाँ पर भी ग्रेविटेशनल लॉ अप्लाई होगा। Okay, motion of planets around the sun, sun के अराउंड प्लैनेट्स मोशन करते हैं, that is all because of Newton's law of gravitation. Okay, ball thrown up return back to the earth, आपने बॉल को थ्रो किया एंड वापस से वो आ गई अर्थ पे। सो ये फिनोमिना भी आपका क्या हुआ? ग्रेविटेशनल लॉ से रिलेटेड, यहाँ पर भी ग्रेविटेशनल लॉ फॉलो हुआ। Okay, now motion of satellite around the planets. Okay, motion of satellite, satellites का मोशन अराउंड द प्लैनेट, वो भी फिनोमिनन है किसका? न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। तो एक लॉ इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन कर देता है, ठीक है। सिंगल लॉ इन सभी एग्जाम्पल्स को, सभी फिनोमिनन को एक्सप्लेन कर देता है। बस यही होता है यूनिफिकेशन।
ठीक है, मीन्स यूनिवर्स में आप कहीं भी चल जाए, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन सभी जगह वैलिड है और डिफरेंट डिफरेंट फिनोमिना जो होते हैं वो बेस्ड होते हैं लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पर। क्लियर? यूनिफिकेशन। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, Maxwell's four equation of electromagnetism. ठीक है, मैक्सवेल की जो चार इक्वेशंस हैं वो चारों कहीं ना कहीं फिजिक्स की डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस को एक्सप्लेन कर रही हैं। ठीक है, फर्स्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक्स मैक्सवेल की जो फोर इक्वेशंस हैं उसमें से एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को पूरा डिफाइन कर देती है, पूरा एक्सप्लेन कर देती है। सेकंड इलेक्ट्रोडायनेमिक्स को पूरा एक्सप्लेन कर देती है। ठीक है, ये हम क्लास ट्वेल्थ में स्टडी करेंगे। मैग्नेटिज्म को पूरा स्टडी कर देती है एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को डिफाइन कर देती है। तो ये चारों इक्वेशंस जो हैं वो फिजिक्स की डिफरेंट ब्रांचेस को एक्सप्लेन कर रही हैं। ठीक है, ये क्या है, ब्रांचेस हैं, इनमें काफ़ी सारे फिनोमिना हैं। ठीक है, काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं जो स्टडी करेंगे। ओके, सो ये आपका सेकेंड एग्जाम्पल हो गया यूनिफिकेशन का। आई होप क्लियर है। नाउ रिडक्शनिज्म। रिडक्शनिज्म क्या होता है? रिडक्शनिज्म मीन्स कोई भी आपके पास बहुत बड़ी फिनोमिना है या फिर कॉम्प्लेक्स फिनोमिना है, उसको आप समझ ही नहीं पा रहे हो। ठीक है, पहले मैं आपको थोड़ा फील दे रही हूँ ताकि आप उस चीज़ से अवेयर हो जाए। रिडक्शनिज्म क्या है कि काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स थिंग है और आप उस चीज़ को समझ नहीं पा रहे, काफ़ी बड़ी है और काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। तो क्या करते हैं हम उसके पार्ट्स कर देते हैं। ठीक है, उसके पार्ट्स कर दिए और हर एक पार्ट की स्टडी कर ली। ठीक है, हर एक पार्ट की, सभी पार्ट्स की आपने इंडिविजुअल स्टडी कर ली, तो ओवरऑल उस सिस्टम की या फिर जो भी आप कॉम्प्लेक्स थिंग है उसकी स्टडी तो इजीली कर, कर ही पाएँगे। तो रिडक्शनिज्म क्या है, explain the properties of a bigger more complex system from a property of constituent particles. ठीक है, कॉम्प्लेक्स सिस्टम या बिगर सिस्टम को किसमें चेंज करना, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स मीन्स छोटे छोटे पार्टिकल्स में, छोटे छोटे डिफरेंट डिफरेंट फिनोमिनास में क्या कर देना है आपको, डिवाइड कर देना। ठीक है, जैसे आपके पास ये एक सिस्टम है, अब इस सिस्टम को आप समझ ही नहीं पा रहे तो इसको आपने डिवाइड कर दिया और इन सभी फैक्टर्स का, ये जो सभी डिविजन्स हैं इन सब की स्टडी कर ली तो ओवरऑल आप फिनोमिना तो समझ ही जाएँगे ना। Reductionism is at heart of physics, ये फिजिक्स का हार्ट है। रिडक्शनिज्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि इसके थ्रू आप किसी भी थियोरी को, फिजिक्स में किसी भी थियोरी को डेप्थ में, डेप्थ में या डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, देखिए एग्जाम्पल थर्मोडायनामिक्स। थर्मोडायनामिक्स ये क्या है, एक ब्रांच है फिजिक्स की। इस ब्रांच में आपको कई सारे फिनोमेना स्टडी करना है। थर्मोडायनामिक्स को समझने के लिए आपको हीट के बारे में पता होना चाहिए, एनर्जी के बारे में पता होना चाहिए, इंटरनल एनर्जी, एंट्रोपी, काफ़ी सारे चीज़ें, काफ़ी सारे फिनोमिनास है जो कि आपको पता होने चाहिए, तभी आप इस ब्रांच को, थर्मोडायनामिक्स को समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये हुआ एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट। और एक और इजी एग्जाम्पल ले लें साइंस का। Physics is the branch of science. Okay, so science की डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, बायोलॉजी है। अब क्या होता है कि साइंस काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, इसमें सारी चीज़ें आ जाती हैं। ठीक है, इसमें नेचर भी आ जाता है, इसमें एनिमल्स भी आ जाते हैं, प्लैनेट्स भी आ जाते हैं, प्लांट्स भी आ जाते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो हमने क्या किया, डिवाइड कर दिया, भैया ये सेक्शन आपका है, ठीक है, ये सेक्शन आपका है। जैसे आप कॉलेज में देखते होंगे कि डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स बने होते हैं प्रोफेसर्स के, ठीक है, ये ये सर का है, ये दूसरे सर का है, तो इस तरह से डिवाइड कर दिया। और ओवरऑल आपका डिपार्टमेंट तो एक ही है, फिजिक्स डिपार्टमेंट ही कहा जाएगा, बट आपने क्या कर दिया, उस डिपार्टमेंट में डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए डिवाइड कर दिए डिपार्टमेंट्स। ठीक है, तो इसी तरह से साइंस भी डिवाइड होती है physics, chemistry, maths and biology में। रिडक्शनिज्म, आई होप आपको ये टर्म समझ में आई है। अब देखते हैं स्कोप एंड एक्साइटमेंट। स्कोप क्या है फिजिक्स के एंड एक्साइटमेंट क्या है। तो बेसिकली टू स्कोप्स होते हैं फिजिक्स में, मैक्रोस्कोपिक एंड माइक्रोस्कोपिक। ठीक है, या डोमेन भी बोलते हैं। ठीक है, किसी बुक में डोमेन भी लिखा होता है। तो macroscopic and microscopic domain, there are two domains in your physics. Okay, अब एक्साइटमेंट ऑफ फिजिक्स क्या होता है, इनको डिटेल में हम नेक्स्ट स्लाइड में समझते हैं स्कोप्स को। पहले एक्साइटमेंट पढ़ लेते हैं। एक्साइटमेंट क्या होता है, excitement of physics. Okay, for example आपके डे टू डे लाइफ में काफ़ी सारे फिनोमिनन हो रहे हैं जिसको लेके आप क्यूरियस हैं। ठीक है, ये फिनोमिना कैसे हुआ, जैसे एप्पल का गिरना, दिन और रात का होना, तो ये चीज़ें हो कैसे रही। ठीक है, आपका बॉल पॉइंट पेन से पेपर पर लिखना है, तो ये सारी चीज़ें रिलेट करती है फिजिक्स को। फिजिक्स में क्यूरियोसिटी बनी रहती है कि ये फिनोमिना आखिर हो कैसे रहा है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है, तो आप वो जानने के लिए एक्साइटमेंट रहते ही हैं। ठीक है, सो एक्साइटमेंट ऑफ फिजिक्स में फर्स्ट है यूनिफिकेशन। यूनिफिकेशन में हमने स्टडी किया था कि ग्रेविटेशनल लॉ काफ़ी सारे फिनोमिना को स्टडी करता है। ठीक है, तो हम ये सोचते हैं कि इतने सारे फिनोमेना सिंगल लॉ से कैसे डिफाइन होता है, उसके पीछे क्या कारण है, क्या लॉजिक है, ये हमें जानना है, हमारा एक्साइटमेंट है। तो एक ये एक्साइटमेंट है, ठीक है। सेकंड है इमेजिनेटिव न्यू एक्सपेरिमेंट। फिजिक्स में काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट होते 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 कोई चीज़ इम्प्रूव होती है, ठीक है, कोई चीज़ इम्प्रूव होती है, तो ये है आपका excitement. Only qualitative thinking is not enough, quantitative measurement is central to the growth of science, ठीक है। मीन्स फिजिक्स में अगर आपने कोई प्रिंसिपल दे दिया, ठीक है, तो ठीक है वो प्रिंसिपल तो अप्लाई होगा, बट उसको एक्चुअल में मैथमेटिकल टर्म या मैथमेटिकल मॉडलिंग की ज़रूरत पड़ेगी ही, ठीक है। क्वांटिटी जो है, एक फिक्स क्वांटिटी कितना अमाउंट है वो आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। क्वांटिटेटिव रीजनिंग फिजिक्स में काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है और यहाँ से हम ये भी कह सकते हैं कि फिजिक्स और मैथ्स का रिलेशन होता है, ठीक है। जनरली ये कहा जाता है physics is the king of science while mathematics is the queen, ठीक है। मैथमेटिक्स के बिना फिजिक्स अधूरा है और फिजिक्स के बिना मैथमेटिक्स, ओके। सो ये सारे एक्साइटमेंट रहते हैं डे टू डे लाइफ में, जैसे कि आप फ्यूचर भी प्रिडिक्ट कर सकते हैं। आपने गूगल मैप देखा होगा, गूगल मैप के थ्रू आप किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर जाना चाहते हैं तो उस पॉइंट पे आपको कितना टाइम लगेगा, बीच में ट्रैफिक है या नहीं है, तो ये फ्यूचर प्रिडिक्ट भी हो सकता है। काफ़ी सारे एक्साइटमेंट हैं, काफ़ी सारे क्यूरियोसिटी है फिजिक्स के फिनोमेना को जानने के लिए, ओके। अब हम पढ़ते हैं scope of physics. Scope of physics, actually scope of physics में आप क्या पढ़ेंगे इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में, ठीक है। आने वाले दो सालों में इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में आप क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं फिजिक्स में, वो सारी चीज़ें डिटेल में दी हुई हैं। Scope of physics, okay. So generally two types of scope of physics होता है, macroscopic and microscopic. Macro means बड़ा, ठीक है, मीन्स जो फिनोमिना बड़ी बड़ी चीज़ों को डील करते हैं उसको मैक्रोस्कोपिक बोलते हैं। Micro means small constituent particles की स्टडी करना, जैसे एटम हो गया, न्यूक्लियस हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, इन सभी की स्टडी करना किसमें आता है, माइक्रोस्कोपिक में, ठीक है। मैक्रोस्कोपिक को क्लासिकल फिजिक्स भी बोलते हैं and microscopic means modern physics, ठीक है। तो ये डिवाइड हो गया, मॉडर्न फिजिक्स या फिर क्वांटम फिजिक्स भी बोलते हैं कि छोटे छोटे पार्टिकल की स्टडी करना। नाउ मैक्रोस्कोपिक में क्या क्या आपको स्टडी करना है, सो मैक्रोस्कोपिक में जनरली मैकेनिक्स आता है, ओके, थर्मोडायनेमिक्स आता है, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स आता है एंड ऑप्टिक्स आता है।
मैकेनिक्स एंड थर्मोडायनामिक्स ये आप क्लास-11th में स्टडी करेंगे, एंड इलेक्ट्रोडायनामिक्स एंड ऑप्टिक्स ये आप क्लास-12th में स्टडी करेंगे। ओके, मैकेनिक्स में आपको क्या पढ़ना है, मीन्स जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन पढ़ेंगे आप, ठीक है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पढ़ेंगे, प्रोपल्शन ऑफ रॉकेट पढ़ेंगे, ठीक है, प्रोपेगेशन ऑफ वेव, वेव का प्रोपेगेशन कैसे होता है, एक रोड बैंड कैसे होती है, उस पर अगर लोड दे दिया जाए, तो ये सारे एग्जाम्पल्स हैं मैकेनिक्स के। एक कार कैसे चलती है, कार कैसे टर्न लेती है, तो काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स दे सकते हैं मैकेनिक्स में, वो हम स्टडी करेंगे, ठीक है, आगे आने वाले लेक्चर्स में होगा। थर्मोडायनामिक्स, थर्मोडायनामिक्स में हम heat, temperature, internal energy, entropy, heat engine, refrigerator, इन सभी के बारे में स्टडी करेंगे। एंड इलेक्ट्रोडायनामिक्स में चार्जेस, ओके, चार्जेस रेस्ट पे है तो उसके बीच फोर्सेस क्या होंगे, Electric field क्या होगी, Coulomb force, Ampere, Faraday law, ये सारी चीज़ें, मैक्सवेल्स इक्वेशन आएंगी, एंड मैग्नेटिज्म होगा, एसी जनरेटर होगा, ये सभी इलेक्ट्रोडायनामिक्स में आती है। Electrodynamics actually electrostatics and electromagnetism दोनों का Combination होता है, ठीक है। एंड ऑप्टिक्स में आप डिफरेंट डिफरेंट लाइट के फिनोमिनास की स्टडी करेंगे, जैसे रिफ्लेक्शन है, रिफ्रैक्शन है एंड डिफ्रेक्शन, स्कैटरिंग, काफ़ी सारे फिनोमिना लाइट में अगर होते हैं, ठीक है। एंड टेलीस्कोप के बारे में एंड माइक्रोस्कोप के बारे में आपको स्टडी करना है ऑप्टिक्स में। तो ये आपका मैक्रोस्कोपिक पार्ट है। अब माइक्रोस्कोपिक में, तो माइक्रोस्कोपिक में छोटे-छोटे पार्टिकल्स जैसे एटम है, न्यूक्लियस है, प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, उन सभी के बारे में आप जानेंगे, ठीक है। ये मॉडर्न फिजिक्स आपका क्लास-12th में आएगा। So this is your scope. ये आपको 11th एंड 12th क्लास में पूरा डिटेल में स्टडी करना है। ओके, अब देखते हैं next physics and technology. Actually physics and technology एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं। Technology gives rise to new physics, technology gives rise to new physics means technology, uh, में राइज हो सकता है with the help of new physics. कैसे? तो पहले के टाइम पे हम क्या करते थे, स्टीम इंजन यूज़ करते थे और उसमें काफ़ी सारे डीमेरिट्स होते थे, काफ़ी सारी कमियां होती थी। तो इन कमियों को आपको दूर करना था with the help of physics. Physics में ऐसे रिवॉल्यूशंस हैं, ऐसे लॉज हैं, प्रिंसिपल्स हैं जिनका यूज़ करके आप किसी भी चीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने स्टीम इंजन को भी इम्प्रूव किया with the help of thermodynamics. Thermodynamics क्या है? फिजिक्स, फिजिक्स की एक ब्रांच है। तो फिजिक्स, अ, थर्मोडायनामिक्स की हेल्प से स्टीम इंजन से हीट इंजन जनरेट हुआ, ठीक है। तो ये हो गया technology gives rise to new physics and physics generated new technology, ठीक है। फिजिक्स जो है वो न्यू टेक्नोलॉजी को जनरेट करता है। जैसे सिलिकॉन चिप है, सिलिकॉन जो है एक एलिमेंट है पीरियोडिक टेबल का। अब सिलिकॉन से हम सेमीकंडक्टर्स बनाते हैं और सेमीकंडक्टर्स यूज़ किए जाते हैं मोबाइल्स में, लैपटॉप्स में, काफ़ी सारी चीज़ों में यूज़ किए जाते हैं। तो आप एक छोटा सा एलिमेंट का यूज़ करके इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी बना रहे हैं, ठीक है। तो फिजिक्स सिलिकॉन चिप है और उसके आगे आगे इम्प्रूव कर करके आपने टेक्नोलॉजी को बढ़ा दिया, तो ये हुआ फिजिक्स जनरेटेड न्यू टेक्नोलॉजी, ठीक है। अब हम देखते हैं fundamental laws, fundamental forces. Okay, पूरी यूनिवर्स में ये चार फोर्सेस फंडामेंटल फोर्सेस हैं जो कि सभी फोर्सेस को डिफाइन करते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं वो हम डिटेल में स्टडी करते हैं। आ, पहले हम फोर्स को समझते हैं। फोर्स क्या होता है, तो किसी भी ऑब्जेक्ट को आपने पुश किया या आप कैरी कर रहे हो या आप थ्रो कर रहे हो किसी ऑब्जेक्ट को, तो उसके साइज में चेंज आता है या फिर वो टूट भी सकता है, तो उस चीज़ को क्या बोलते हैं, फोर्स। फोर्स मीन्स पुश और पुल करना किसी भी ऑब्जेक्ट। तो ये जो फोर्सेस हैं नेचर में, ये फोर फंडामेंटल फोर्सेस होते हैं। First gravitational force, electromagnetic force, third strong nuclear force and last but not least weak nuclear force. Okay, तो वन बाय वन हम इन फोर्सेस को डिटेल में स्टडी करते हैं। ग्रेविटेशनल फोर्स फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। ओके, ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में तो आपको पता ही है। Gravitational force means two body, universe में आप कहीं पर भी जाए, किन्हीं भी टू बॉडीज के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है that is called gravitational force. Mutual attraction between any two objects by virtue of their masses. Okay, किसके कारण? मासेस के कारण अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है, तो that is called gravitational force. और ये फोर्स हमेशा अट्रैक्टिव होता है, ठीक है, रिपल्सिव नहीं होगा, ये हमेशा अट्रैक्टिव होता है। It is universal force. Okay, universe में कहीं पर भी चल जाए ये फोर्स अप्लाई होगा सभी बॉडीज पर। It is a long range force, क्योंकि यूनिवर्स में आप कहीं पर भी इस फोर्स को अप्लाई कर सकते हैं, तो ये क्या होगा, लॉन्ग रेंज फोर्स, रेंज उसकी काफ़ी ज़्यादा हाई होगी। आप प्लैनेट्स के थ्रू अर्थ या फिर अर्थ के थ्रू सैटेलाइट सभी की स्टडी कर सकते हैं with the help of gravitational force. And it does not required any medium, ठीक है, मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है इस फोर्स को। And it is the weakest force of nature, ठीक है, मीन्स इन चारों फोर्स में सबसे ज़्यादा वीक फोर्स होता है ग्रेविटेशनल फोर्स।
ठीक है, weakest weakest force in the nature is gravitational force. Example देखो, ग्रेविटेशनल फोर्स के एग्जाम्पल्स क्या हुए? So we are able to stand on the earth, हम अर्थ पर खड़े हुए हैं, हम अर्थ पर चल रहे हैं just because of gravitational force. Ball thrown up in the air comes down, ठीक है, टाइड्स इन द सी, ये सारे एग्जाम्पल्स मैंने फर्स्ट वाली स्लाइड में आपको बता दिए थे। तो ये सभी ग्रेविटेशनल फोर्स से रिलेट करते हैं। ठीक है, ग्रेविटेशनल फोर्स में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं कि ये वीकेस्ट फोर्स होता है और ये टू बॉडीज के बीच में लगता है। ठीक है, एंड ये क्या है, ऑलवेज अट्रैक्टिव होता है, लॉन्ग रेंज फोर्स होता है और इसे मीडियम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको जानना ज़रूरी है ग्रेविटेशनल फोर्स में। ठीक है, ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो उसका जो फॉर्मूला है that is F is equals to G M one M two by R square होता है। ठीक है, G is the universal gravitational constant, M one M two is M one M two are the masses of the bodies and R is the distance between the bodies. Okay, so इस फोर्स के थ्रू या इस फॉर्मूले के थ्रू आप ग्रेविटेशनल फोर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। Next one is electromagnetic force. Electromagnetic force, okay, electromagnetic force generally charges के बीच होता है। चार्जेस पॉजिटिव पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव भी हो सकते हैं या नेगेटिव नेगेटिव भी हो सकते हैं। ठीक है, तो electromagnetic force acting between charge particle and it can be attractive as well as repulsive. Attractive भी होता है, रिपल्सिव भी होता है। क्यों? जस्ट बिकॉज ऑफ चार्जेस के नेचर डिफरेंट है। पॉजिटिव है, पॉजिटिव पॉजिटिव है तो रिपल्सिव होगा, नेगेटिव नेगेटिव है it is also repulsive, but positive and negative है then that will be attractive force. It is also long range force. Okay, it does not require any medium. Medium की ज़रूरत नहीं होती, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स में हमने स्टडी किया है कि यहाँ पर भी मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है। It is a very strong compare to the gravitational force. Gravitational force के कंपैरिजन में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जो है वो स्ट्रॉन्ग होता है। Okay, ten to the power thirty six time stronger than gravitational force. And example ले लें, so lightning in the sky, electric bell, ये सब एग्जाम्पल्स हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के। Next one is strong nuclear force. Strong nuclear force, ये जो यूनिवर्स है ये सिर्फ एक फोर्स पे डिपेंड करती है, strong nuclear force. Strong nuclear force एटम के इनसाइड न्यूक्लियस पर लगता है। न्यूक्लियस में क्या होता है? प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की स्टेबिलिटी को बनाने के लिए जो फोर्स अप्लाई होता है that is called strong nuclear force and it is the strongest force than any other force. सभी फोर्सेस से ये स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है, ठीक है। So to bind the proton and neutron together in nucleus, acting between proton proton, proton neutron, neutron neutron within the nucleus. Okay, किनके बीच में लगता है? न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में भी, प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में भी एंड प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच में, जो न्यूक्लियस में है। न्यूक्लियस में क्या है? प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन है, तो उन दोनों के बीच में जो फोर्स होता है that is called strong nuclear force and it is the strongest force of all fundamental forces. It is short range force. इसकी जो रेंज है, न्यूक्लियस तो काफ़ी छोटा होता है, तो इसकी जो रेंज है that is ten to the power minus fifteen metre. Okay, it is hundred times stronger than the electromagnetic force. Electromagnetic force से हंड्रेड टाइम्स स्ट्रॉन्गर होता है। And the strong nuclear force does not act on electron. Electron क्या होता है? इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बाहर होता है, तो इलेक्ट्रॉन पे कोई असर नहीं होता है इसका स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स का। Okay, strong nuclear force apply होता है only on nucleus. Okay, electrons तो न्यूक्लियस के बाहर है, तो इस पे फोर्स अप्लाई नहीं होगा। Okay, so this is your strong nuclear force. Now at last weak nuclear force. Weak nuclear force, it is appears only in certain nuclear process. Okay, nuclear process होती हैं उसमें बीटा डिकेज होता है। बीटा डिकेज में ये फोर्स अप्लाई होता है, weak nuclear force. Okay, beta decay जब डिके होता है, न्यूक्लियस में डिके होता है बीटा डिके का, तब एमिट होते हैं इलेक्ट्रॉन्स एंड न्यूट्रिनो। न्यूट्रिनो क्या है? चार्जलेस पार्टिकल, और उसकी स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। So due to this interaction of neutrino with the other particle, neutrino and other particles के इंटरेक्शन होता है और उसी में जो फोर्स जनरेट होता है that is weak nuclear force. This force stronger than the gravitational force but much weaker than the strong nuclear force and electromagnetic force. Okay, weak nuclear force gravitational force से तो स्ट्रॉन्ग होता है but strong nuclear force and electromagnetic force से वीकर होता है। Okay, and it is a short range force, ten power minus fifteen same range होती है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स के तरह।
स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स जैसी। ओके, सो अब कंपेयर करें आप, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स इस तरह से वीक होते जा रहा है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, strong nuclear force, electromagnetic force उसके बाद में, then weak nuclear force and at last gravitational force. ठीक है, ये क्या है, डिक्रीमेंट ऑर्डर में मैंने लिखा है। ठीक है, अब स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग अगर इसकी वन स्ट्रेंथ है तो ये टेन पावर माइनस टू, ठीक है, इसकी जो स्ट्रेंथ है वो हंड्रेड टाइम्स लेस है, ten power minus thirteen times less है, एंड इसका पावर जो है वो ten power minus thirty eight times less है as compare to the strong nuclear force. ठीक है, रेंज होती है तो स्ट्रॉन्ग की एंड वीक की, ये तो काफ़ी शॉर्ट होती है, ten power minus fifteen, and electromatic, electromagnetic force and gravitational force, इन दोनों की जो रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, इनफाइनाइटली लेंथ तक, इनफाइनाइट रेंज अप्रोक्स हम बोल सकते हैं। ठीक है, सो ये आपके फंडामेंटल फोर्सेस हैं। Fundamental forces are of four types, gravitational, electromagnetic, weak nuclear and strong nuclear. Strong nuclear is the strongest force in nature and gravitational is the weakest force in nature. Okay, I hope ये सारी चीजें आपको क्लियर हुई होगी। चैप्टर फर्स्ट में इतना ही है। सो, ये चैप्टर फर्स्ट है। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में चैप्टर सेकंड स्टार्ट करेंगे। So keep watching and keep learning. Thank you so much.